हेलो व्रेवन वेलकम यूओ आल इट लोकेसर अलिम्टेड स्टडी जोन पढ़ने वाले हम लोग यहाँ पर शॉट ट्रिक ओन इंडेफिनिट इंटिग्रेशन मतलब की अनिश्चित समा कलन पर कुछ बहतरी शॉट ट्रिक तो आए देखते हैं इस शॉट ट्रिक को लगाने क लिए जो हमारे पास important format है वो क्या है तो आज मैं आपको यहाँ पर फॉर्मिट दिखाने वाला हूँ कि अगर आपके पास integration है जीरो से लेके पाई और डी एक्स अपॉन ए स्क्वेर कॉस स्क्वेर एक्स प्लस बी स्क्वेर साइन स्क्वेर एक्स का आपको integration दिया गया है तो इसका आप शॉट ट्रिक क्या लगाएंगे तो याद कर लेजे ऐसे किसी भी question का जो result आएगा वो कितना होगा जीरो टू आपके पास ही कितना result आएगा ये आपके पास में आएगा पाई अपॉन एबी स्वरी जीरो टू नहीं पाई अपॉन एबी इसका रिजल्ट आएगा आपके पास में पाई अपॉन एबी आई ए कुछ प्रैक्टस कर लेते हैं इस पर बेस question की जैसे मालिज आप आपके पास exam में आगया question dx upon 36 cos square x plus 25 sin square x यह आपके पास में answer आगया बहुत practice करिए इनकी आप क्या लिखेंगे बिना कुछ देखे बिना कुछ pen चलाए आपको answer मन में ही निकाल लेना है 36 और 25 का answer होगा भाई पाई भाई 30 इस समिश्या का जो answer होगा कितना होगा पाई भाई 30 कैसे होगा भाई कैसे पता लगा है आपने आपको जरुवत किसकी होती ए की और बी की बस ए और बी का पता लगा जी बस limit पहचान लेजे 0 से लेके पाई है और ए से लेके बी है तो पाई अपॉन 6 इंटू 5 आंसर कितना हो जाएगा इसका पाई भाई 30 इस दा करेक्ट आंसर चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं प्रेक्टिस का एक और नमूना में यहां पर आपके लिए देखूंगा इंटिग्रेशन आई Article 2 है डी एकस अपॉन फाइव कॉस स्कॉर 7 अप चलि इसका इंटिग्रेशन बताईय तो इसका इंटिग्रेशन मन में फी सॉल जब करके आंसर दे देंगे आप इस से लेकर कि πाई dx upon a square cos square x ना तो dx upon a square बनेगा तो क्या बनेगा यह root 5 square cos square x और यह बन जाएगा root 3 square sin square x ओके तो trick क्या होती है trick होती है πाई upon a b पाई upon a b ओके तो जब पाई चलता है तो trick क्या होती है πाई upon a b बन जाएगी ओके जब पाई है तो उपर भी पाई है ट्रिक का तरीका क्या होगा जब पाई है तो उपर भी पाई है तो उपर हो गया पाई और A कितना है रूट 5 B कितना है रूट 3 सो आंसर में आगा रूट 5 इंटू रूट 3 आंसर कितना आ गया पाई बै रूट 15 ठीक ना तो देखते ही बिना कुछ पेंच चलाए आपको आंसर मिल जाएगा ठीक ना देखते ही आपको आंसर मिल जाएगा चलिए देखते ही आंसर बताईए इस question का आपको बताना है 0 से ले करके πाई 0 से ले करके πाई dx upon 144 okay 144 sin square x plus 36 cos square x आंसर के आएगा भाई साब बिलकल आंसर आएगा πाई upon 72 क्यों क्यों क्योंकि 144 किसका square है 12 का square है 666 किसका square है 6 का square है तो आंसर होता है πाई upon a b that is equals to πाई upon 12 into 6 that is equals to πाई by 72 है ना मजी की बाद तो इस तरीके से ये एक बहुत ही जबर्दर्स ट्रिक आपको यहां पर बननी चाहिए डन